राजस्थान मिशन 2030 प्रगती की गती अब 10 गुना नमस्कार सुजस स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अश्वी नीस रोही मुख्यमंतरी श्रीय अशोग गहलोत के मिशन 2030 की लक्ष के तहत महत्वुपूर्ण और प्रगती शील सुजाव प्राप्त करने के मकसद से चिकित्सा एवं स्वास्थ विभाग 25 अगस्त से 5 सतंबर तक जिला और संभाग स्तर पर हितधारकों के साथ चर्चाएं आयुजित करवा रहा है इन चर्चाओं में इस पर फोकस रहेगा कि वे 2030 तक विकसत राजस्थान की चुकित्सा एवं स्वास्थ सेवाओं को किस रूप में देखना चाहते हैं सुजाव को शामिल कर 6 सतंबर को निदेशाले जैपुर में राज्यस्तरिय चर्चा आयुजित की जाएगी इस बैठक के बाद महत्वपूर्ण सुजावों के साथ एक कारेयोजना बना कर एक विजिन डॉक्यूमेंट तयार किया जाएगा जिला और संभाग स्तर पर होने वाली इन चर्चाओं में स्वम सेवी संस्थाओं की प्रतिनिधियों चिकित सको, मैडिकल कॉलेज के प्रतिनिधियों, सेवा निवरत अधिकारियों, कर्मचारियों, प्रबुद्ध जनों और बुद्धी जीवियों से सुजाव लिए जाएगे इसके लिए सभी जिलों और संभाग स्तर पर तयारियां पूरी कर ली गई है आईएब आपको दिखाते हैं कि क्या है राजस्थान मिशन 2030 और क्या है इसका पूरा रोड मैप राजस्थान मिशन 2030 प्रगती की गती अब 10 गुना माननिय मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलो जी ने जब से पद संभाला है उनका यही उद्देश रहा है कि आम जन तक मूल भूत सुविधाएं आसानी से पहुंचे और उनके जीवन स्तर में सुधार हो आम जन की तरक्की के साथ ही प्रदेश की तरक्की संभव है बढ़ती महेंगाई में आम लोगों का जीवन सुगम करने के उद्देश से ही महेंगाई रहत कैम्पों का आयोजन किया गया और सभी जन हितैशी और महंगाई से राहत पहुंचाने वाली स्कीमों का लाब जरूरत मन्द लाभारती तक पहुंचाना सुनिष्टित किया गया। और अब मुख्यमंत्री श्रीय अशोग गहलोत अपने इसी उद्देश को मिशन का रूप देने जा रहे हैं। राजस्थान मिशन 2030 जिसके तहट प्रदेश की प्रगती की गती दस गुना बढ़ाई जाएगी। जिससे 2030 तक राजस्थान देश के अग्रणी राज्यों में शुमार होगा। नंबर एक राज्य बनेगा। मगर ये विभिन क्षेत्रों से जुड़े विशेशर्ग्यों, सभी विभागे करमचारियों और आमजन की मदद सलहा और सुझाव के बिना संभव नहीं है। हमें मिलकर राजस्थान मिशन 2030 के लिए रोड मैप तैयार करना होगा। हर अनिवारे क्षेत्र के लिए मानक या स्टैंडर्ड्स निर्धारित करने होगा। साथ ही इन मानकों में तैय लक्षों को समय पर कैसे पूरा किया जाए, इसकी कार्य योजना पर गंभीरता और तेजी से काम करना होगा। राजस्थान मिशन 2030 के लिए राजस्थान सरकार की योजनाय चरण बद तरीके से इस प्रकार है। नमबर एक, विक्सित राजस्थान 2030 नाम से एक डॉक्यमेंट तयार किया जाएगा, जिसके अंदर सभी विशिशग्यों, हित धारकों, युवाओं और समाज के सभी वर्गों के लोगों के सुझाव समाहित किये जाएंगे। नमबर दो, डॉक्यमेंट तयार करने और लोगों के सुझाव एक अठा करने की लिए हम एक वेबसाइट बनाएंगे, जहां अलग-अलग शेत्रों के विशिशग्य, विभिन विभागों के सदस्य और आम जन सभी अपने विचार, सुझाव और अपिक्षाएं ऑनलाइन स नमबर चार, इस मिशन में आम जन की भागेदारी के महत्व को नकारा नहीं जा सकता, इसके लिए लोगों की घर घर जाकर उनसे सुझाव मांगे जाएगे, प्रदेश वासी भविश्य में अपनी तरक्की को किस दृष्टी से देखते हैं और वे राजस्थान को वर्ष 2030 म कहां देखना चाहते हैं, इस संबंध में उनकी राय मांगे जाएगे. नमबर पांच, प्रदेश के कुछ हिस्सों में IVR सर्वे भी किये जाएंगे, जहां लोगों से अपेक्षाएं और सुझाव अमंतरित करने के लिए, आमजंग से एक टोल फ्री नमबर पर कॉल करने और निशुल्ख सर्वे में भाग लेने के लिए निवेदन किया जाएग नमबर चै, युवाओं को राजस्थान मिशन 2030 से जोडने और भविश्य के राजस्थान के बारे में युवाओं की भागेदारी सुनिश्चित करने के लिए, राजस्थान के समस्थ स्कूलों और कॉलेजों में राजस्थान मिशन 2030 विशय पर निबंद प्रतियोगिताए आयोजित की जाएंगे. साथ, राजस्थान Mission 2030 अभियान में आमजन की सक्रिय भागयदारी सुनिश्चित करनी के लिए राजस्थान Mission 2030 वीडियो कौन्टेस्ट संचालित किया जाएगा. आमजन इस कौन्टेस्ट के माधिम से राजस्थान Mission 2030 के लिए अपने सुझाव वाले विडियो सोशल मीडिया पर अप्लोड कर प्रती दिन पुरसकार प्राप्त कर सकेंगे नमबर आठ, माने निये मुख्य मंत्री, विभिन हित धारकों और प्रभावशाली समूहों जैसे जन प्रती निधियों, सरकारी करमचारियों, शिक्षकों, वकीलों, डॉक्टर्स, गिग वर्कर्स आदी के साथ मुलाकात करेंगे, उनसे समबाद करेंगे नमबर नौ, सभी विभागों द्वारा विभागिये मिशन 2030 दस्तावेज, डिपार्टमेंटल विजन डॉक्यमेंट तयार किया जाएगा नमबर दस, पहले विभागिये मिशन 2030 के दस्तावेजों का प्रकाशन किया जाएगा और फिर राज्य का राजस्थान मिशन 2030 दस्तावेज जारी किया जाएगा इस तरह सभी पहलूओं पर गौर कर सभी क्षेत्रों के महत्वपूर्ण लोगों और आमजन की सलहा पर एक विस्तृत कार्य योजना तयार होगी और फिर क्रियानवयन का कार्या आरंब होगा हमें पूरुन विश्वास है कि इसी तरह सही दिशा में तेजी से आगे बढ़ते हुए हम राजस्थान मिशन 2030 में जरूर सफल होगे प्रदेश की प्रगती की गती में दस गुना वृद्धी होगी और राजस्थान का नाम देश के अगरणी प्रदेशों में शुमार होकर रहेगा जन सम्मान जै राजस्थान जै हिंद सुझस स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार